हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि हम कुछ ना कुछ आपको लिए रिकमेंडेशंस भी लाते रहेंगे और कोशिश ये रहेगी कि हफ्ते में कम से कम दो तीन ऐसी रिकमेंडेशंस तो लेके आएँ, और अगर हो सका तो हो सकता है एक रिकमेंडेशन रोज़ की लेके आएँ जिसमें आपका काम आसान हो जाए। कुछ ऐसी मूवीज़, वेब सीरीज जो आपने मिस कर दी हो लेकिन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। तो आज हमारे पास Top 5 हिंदी ऐसी सुपर नेचुरल थ्रिलर्स हैं जिसके अंदर माइथोलॉजी का भी अच्छा खासा सा ट्विस्ट है, जिसके अंदर कुछ मर्डर्स भी हो रहे होंगे, तो कहीं ना कहीं आपको जिसे कहते हैं ना कैचिंग the culprit वाली चीज़ भी यहाँ पर हो जाएगी, इन्वेस्टिगेशन भी आपको पूरी पूरी देखने को मिलेगी, या फिर कुछ ऐसा माइथोलॉजी का तड़का होगा जो कि मतलब आप बोलोगे कि यार ये तो बहुत दूर तक चले गए, इसको खोद के समझना पड़ेगा कि हुआ क्या था। आ, तो 5 सीरीज़ हैं, ये काफ़ी अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आई हैं और मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी थी ये, और इनकी जो IMDb rating है वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है आज तक। जैसे कि जो पहली मैं आपको वेब सीरीज़ रिकमेंड करने वाला हूँ वो है समांतर। आ, ये एम एक्स प्लेयर के ऊपर आई थी और एम एक्स प्लेयर पे तब आई थी ये जब एम एक्स प्लेयर एक रिस्पेक्टेबल तरीके का प्लेटफॉर्म था और अच्छी अच्छी सीरीज़ इसके अंदर आ रही थी, आश्रम भी आई थी। इसके 2 पार्ट्स में आ चुकी है और उसमें ये कंक्लूड हो चुकी है। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग सी है। यहाँ पर आपको कुमार महाजन की कहानी दिखती है जो कि एकदम झंड जिंदगी जी रहा है, इसके बेचारे का कुछ नहीं हो पा रहा है और मतलब लोअर मिडिल क्लास लाइफ इसकी जीवन की चल रही है। अचानक से एक पंडित जी से मिलता है जो इसको बताते हैं कि जो इसकी हाथ की रेखाएं हैं एक और इंसान से मिलती हैं जिसका नाम है सुदर्शन चक्रपाणी। अब एक ही इंसान की लाइफ एक ही तरीके से दूसरे के लाइफ के कैसे मर्ज हो जाती है, मतलब जो उसके जीवन में हुआ, जैसी नौकरी लगी, जैसे उसकी झंड जिंदगी, जैसे उसके जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं, सब कुछ उसकी जिंदगी के अंदर भी होने लग जाता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है कि ऐसा क्यों हो रहा है और एंड तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। स्वप्निल जोशी हैं जो किसी ज़माने के अंदर कृष्ण जी बने थे और फिर नितेश भारद्वाज है जो भी महाभारत के अंदर कृष्ण जी का रोल कर चुके थे, दोनों यहाँ पर आपको दिखते हैं और इन दोनों की ज़िंदगी पैरेलली कैसे चल रही है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग मैटर हो जाता है, जिसके अंदर माइथोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी बहुत कुछ लिंकेज हो जाते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से बनाई गई है, जिस तरीके की प्रेजेंटेशन है वो भी बिल्कुल आपको अच्छी लगेगी कि एकदम लोअर मिडिल क्लास का घर किस तरीके का होता है, पैसे की ज़रूरत किस तरीके से होती है, अटायर ले लीजिए और एक्टिंग तो जहाँ पर बात आ जाती है स्वप्निल जोशी की और नितेश भारद्वाज की, वो तो टॉप नॉच होती ही होती है। जब सीजन 1 आया था तो सीजन 2 का इंतजार बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हो रहा था और कहीं ना कहीं आपको सीजन 3 का भी लगेगा कि हो जाए तो अच्छा है, बट जिस तरीके से एंड हुई है वो भी एक ठीक ठाक सा एंड है। सेकंड जो मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ वो है Netflix की सेक्रेड गेम्स। काफ़ी लोगों ने ये देख ली होगी। सरताज सिंह की यहाँ पर कहानी है जो कि एक पुलिस इंस्पेक्टर है, अपने आप को प्रूव करने की कोशिश कर रहा है। आ, उसके फादर साहब जो थे वो भी सर्विसेज के अंदर थे। अचानक से गायटोंडे का एक फ़ोन आता है जो कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने रोल प्ले किया है और सरताज का रोल सैफ अली खान ने किया है। और ये पहली बार ऐसा हुआ था कि कोई मेन स्ट्रीम जो एक्टर है वेब सीरीज़ के अंदर आना शुरू हो गया था। अब तो खैर नॉर्मल सी बात हो गई, यहाँ पर तो अक्षय कुमार भी दिख जाते हैं आपको। तो सरताज जो और जो गायगोंडा की जो कॉन्वर्सेशन है फ़ोन के अंदर शुरू होती है और वो बताता है इसको कि भाई साहब ऐसा है कि ये जो बिगेस्ट डॉन है ये आपकी जो दुनिया है वो ख़त्म होने वाली है और आपके पास सिर्फ मुश्किल से पच्चीस दिन बचे हैं इसको बचाने के लिए। अब सरताज क्या ये बचा पाता है कि नहीं बचा पाता, ये आपको दो सीजन में देखने को मिलता है। यहाँ पर जो माइथोलॉजी का फ्लेवर और यहाँ पर जो एक स्पिरिचुअली जिसे कहते हैं सब लोग बराबर वाली जो कहानी है वो एक आश्रम से लिंक्ड होती है। वो क्या बड़ा प्लान कर रहे हैं और क्या एक आश्रम इस तरीके की प्लानिंग कर भी सकता है कि नहीं कर सकता है, वो आप इस सीरीज़ के अंदर देखते हैं। और इसकी जो IMDb rating है 8.5 की है और जहाँ पर समांतर की जो रेटिंग थी वो 8.3 की थी। तो एक काफ़ी ज़्यादा मशहूर और लवेबल तरीके की सीरीज़ है जो कि यूनिवर्सली लोगों को अच्छा लगा है। अब एक सीरीज़ है जो अल्ट्रा पॉपुलर हो गई थी जिसका नाम है असुर। ये आप लोगों को पता होगी, अगर देखी हुई तो बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने अभी भी मिस कर दी है तो ये मेरे ख्याल से एक बहुत ही नाइस ब्लेंड है इंडियन माइथोलॉजी का, मॉडर्न डे का, किस तरीके से ये जो अवतार की बात हम करते रहते हैं कालकी की और काली के आपस के डिशुम डिशुम की, ये जो सारी बातें हैं यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। कैसे एक्सट्रीम लेवल ऑफ कलयुग के बाद जो है वो सतयुग आ जाएगा, या फिर जो अगर ये रोक, अगर इसको किस तरीके से रोका भी जा, जाया जा सकता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। बैक टू बैक मर्डर हो रहे हैं इसके अंदर और कहीं ना कहीं इन मर्डर्स के पीछे एक ही कॉमन का हाथ है और वो अपना मास्क यहाँ पर छोड़ के चला जाता है, जो मास्क भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया था। IMDb पे रेटिंग इसकी 8.5 की थी। अरशद वारसी को आ, अपने कलीग के साथ ये ढूंढना है कि यहाँ पर ये जो सीरियल किलर है वो कौन है और उसकी मंशाएं क्या हैं। सीजन वन में ही आपको ये क्लियर कर दिया जाता है कि इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग माइथोलॉजिकल लिंकेज है और सीजन टू में आपको इस तरीके से लेके चला जाया जाता है कि आपको इसको ढूंढने में बिल्कुल ही बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि ये आपको मेंटली इतना ज़्यादा कमज़ोर कर देगा आपकी रिश्तेदारी से कि आप कभी भी जस्टिस दे पाओगे कि नहीं पा, दे पाओगे। तो क्या ये दुनिया बचा पाएंगे कि नहीं बचा पाएंगे, ये आप देखते हो असुर के अंदर। एक और बहुत इंटरेस्टिंग सी सीरीज़ है जिसके अंदर अगेन माइथोलॉजी, हमारे हिंदू स्क्रिप्ट्स उस तरीके की बात करी गई है। आ, वैसे असुर अगर आपको देखना है तो वूट और जियो पे अब आने लग गया है, दोनों जगह पे अवेलेबल है। 8.5 की इसकी रेटिंग है। द लास्ट आवर, इसके अंदर संजय कपूर है, Amazon प्राइम वीडियो पे आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही स्लो बर्नर है। हिमालयन रेंज के वहाँ पर एक छोटे छोटे जो शहर होते हैं वहाँ की ये कहानी है, गाँव भी है और सन्नाटा भी है, खून कत्ल भी हो रहे हैं और उसको उजागर करने के लिए एक शामन की हेल्प ली जाती है। शामन मतलब वो जो स्पिरिट से बात कर सकता है कुछ देर के लिए before they reach their destination, चाहे वो आ, कहते हैं ना कि पताल लोक चले जाए, चाहे फिर वो आ, भगवान के श्री चरणों के अंदर चली जाए, लेकिन उस बिटवीन उसके साथ जो कुछ भी हुआ था, वो जो मंजर है कि कैसे वो मारा था या लास्ट कुछ आवर में क्या कुछ हुआ था, ये शामन देख सकता है और ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है पुलिस के लिए। तो ये कैसे ये जो जुगलबंदी है वो बैठती है। इसकी IMDb rating 7.1 है। काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके की सीरीज़ है, एक नया कॉन्सेप्ट है। अगर आप देखोगे आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। आ, मैंने जब अपना चैनल शुरू ही किया था तो ये असुर ले लीजिए, चाहे लास्ट आवर ले लीजिए, समांतर ले लीजिए, one of the few shows थे जिनके मैंने रिव्यू भी करे थे। तो Movie Shuvie के चैनल पे जाके सर्च करोगे आपको इनके रिव्यूज़ भी मिल जाएंगे और एज वी आर टॉकिंग मैं टाइम बैंड के अंदर कहीं ना कहीं डाल भी दूंगा इनको, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा कि आप इनके रिव्यूज़ कहाँ देख सकते हैं। अब लास्ट में आपको मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज़ के बारे में बता बताना चाहता हूँ जो मेरे ख्याल से बहुत से लोगों ने मिस कर दी होगी। इसका नाम है अफसोस। Amazon प्राइम वीडियो के ऊपर है ये, गुलशन देवैया इसके अंदर है, एक्टर बहुत बढ़िया है। ये एक ऐसे इंसान है जो कि एक अमर आदमी है। ये अमर आदमी बहुत कोशिशें करता है कि इसकी झंड ज़िंदगी से इसको निजात मिल जाए और ये बहुत सारे सुसाइड अटेम्प्ट्स करता है। अल्टीमेटली ये सोचता है कि मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट ही दे देता हूँ, साला मेरे को कोई ना कोई मार देगा, लेकिन हर बार ये बच जाता है। इसके पीछे का राज जो है वो भी कहीं ना कहीं माइथोलॉजी, हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है। क्या ये अमर आदमी इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट है और अगर ये जेन्युइनली अमर आदमी है तो इसका पर्पस क्या है, ये आपको अफसोस के अंदर देखने को मिलता है। इसकी IMDb की रेटिंग 7.5 काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। आप देखोगे आपको इसको अच्छा कॉमिक्स का फ्लेवर आएगा, आपको एक्टिंग बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगेगी, सेटअप बहुत अच्छा लगेगा। अनफॉर्चुनेटली इसका सीजन 2 नहीं आया और ये मेरे ख्याल से 2020 के अंदर आई थी, और लेकिन जब आप ये देखोगे तो आप शायद हो सकता है एक मुहिम छेड़ दो कि we want more of अफसोस, और ये रेगुलराइज हो जानी चाहिए, 3-4 कम से कम इसके सीजन आने चाहिए। इतना इंटरेस्टिंग तरीके की इसकी राइटिंग थी और सेटअप था। बाकी और रिकमेंडेशंस के लिए बने रहिए, रिव्यूज़ तो आते ही रहेंगे। Stay connected, bye bye.